नमस्कार, आज के वीडियो में हम करने वाले हैं Marico share का technical analysis और देखेंगे कि क्या इस शेयर को अभी हमें बाय करना चाहिए या सेल करना चाहिए, और अंत में हम देखेंगे कि इस शेयर के शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रह सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर हम इस शेयर में सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स है। फर्स्ट सपोर्ट है ये वाली लाइन। हाँ दोस्तों, आप यहाँ पर ये लाइन देख सकते हो, ये लाइन एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है क्योंकि इस शेयर ने इसी लाइन पे दो बार सपोर्ट लिया है। तो यहाँ पर 406 रुपीज़ का लेवल इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर सकता है। और जो दूसरा सपोर्ट लेवल है इस शेयर के लिए वो है ये वाला लेवल 393 रुपीज़ का लेवल, क्योंकि पहले भी इस शेयर ने एक बार इसी लेवल पर सपोर्ट लिया था। तो यहाँ पर दो इम्पॉर्टेंट लेवल्स है सपोर्ट लेवल्स। फर्स्ट सपोर्ट है 406 रुपीज़ का और सेकंड सपोर्ट है 393 रुपीज़ का। आइए अब हम इस शेयर के इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल्स को देख लेते हैं। अगर हम इस शेयर में रेजिस्टेंस की बात करें तो यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन है। आप यहाँ पर ये वाला जो रेक्टेंगल बॉक्स देख सकते हो, ये रेक्टेंगल बॉक्स इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, क्योंकि जैसे इस शेयर का प्राइस इधर आता है तो इस शेयर में यहाँ पर ऊपर के लेवल से सेलर्स एक्टिव हो जाते हैं और इस शेयर में वापस गिरावट आ जाती है। आप यहाँ पर देखो कि इस शेयर ने इसी लेवल पर फर्स्ट टाइम इधर, सेकेंड टाइम इधर, थर्ड टाइम इधर और फोर्थ टाइम इधर चार बार रेजिस्टेंस फेस किया है। इसलिए हम कह सकते हैं कि 424 टू 428 रुपीज़ का ये जो जोन है, ये जोन इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेगा। और अगर ये शेयर ये रेजिस्टेंस ब्रेक करके एक अपसाइड मूवमेंट दिखाता है तो इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी आने की संभावना रहेगी। आइए अब हम इस शेयर के कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स देख लेते हैं। तो पहले हम देख लेते हैं आर एस आई वैल्यू। तो इस शेयर का अभी आर एस आई वैल्यू है 62 के नज़दीक में। तो आर एस आई वैल्यू तो हमें एकदम स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है और आर एस आई के हिसाब से अभी हमें इस शेयर में एंट्री लेनी चाहिए। और अगर हम इस शेयर का एम ए सी डी देखते हैं तो एम ए सी डी में भी लगातार पॉजिटिव हिस्टोग्राम्स जनरेट हो रहे हैं, तो ये भी एक अच्छी निशानी है, पॉजिटिव निशानी है। तो अगर हम टेक्निकल्स की बात करें तो टेक्निकल्स यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहे हैं। आइए अब हम देख लेते हैं कि मैं इस शेयर को बाय करूँगा या सेल करूँगा। दोस्तों, अगर ये शेयर अपना रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक करके एक अपसाइड मूवमेंट दिखाता है तो फिर मैं इस शेयर में एंट्री लूँगा। मतलब अगर ये शेयर 428 रुपीज़ इस शेयर का रेजिस्टेंस है और अगर ये शेयर 430 रुपीज़ को ब्रेक करके एक अपसाइड मूवमेंट दिखाएगा तो मैं इस शेयर में बाइंग करूँगा। और दोस्तों, अगर आपके पास ऑलरेडी कोई होल्डिंग है इस शेयर में तो आप इस शेयर को अभी होल्ड कर सकते हो।
और अगर बात आती है लॉन्ग टर्म के लिए तो लॉन्ग टर्म के लिए भी आप इस शेयर को बाय ऑन डिप्स स्ट्रेटजी लगा के बाय कर सकते हो। और दोस्तों, इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है, ये वीडियो एजुकेशनल पर्पस के लिए है। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक ये वीडियो को शेयर करना। धन्यवाद।